कहते हैं ना, लाख करो चतुराई, कर्म का लिखा मिटेगा ना रे भाई। अचानक से जहां चीन के अंदर चीन की जनता ने बगावत शुरू कर दिया है और जिनपिंग के खिलाफ ऐसे काम शुरू कर दिए हैं जो पहले कभी चीन में नहीं हुआ था, तो वहीं दूसरी तरफ आखिर कैसे China के 2000 पायलट्स मारे गए? क्या China की एयरफोर्स बुरी तरीके से तबाह हो गई है? जानेंगे क्या कुछ चल रहा है जियोपॉलिटिक्स में। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। बहुत ज्यादा सख्ती ना चीजों को तोड़ देती है। कहते हैं ना, किसी धागे को उतना ही खींचो जितना में वो टूटे नहीं। अब जिनपिंग ने तानाशाही की ना सारी सीमाएं पार कर दी है। चीन के अंदर से ऐसी ऐसी खबरें निकल कर आई जिसमें लोग डब्बे के अंदर से चिल्लाते हुए नजर आए, चीखते हुए नजर आए। ये डब्बे किस चीज के डब्बे थे? टीन के बड़े बड़े डब्बे बनाए गए थे जिसमें क्वारंटाइन के नाम पर या फिर जो लोग महामारी से ग्रसित थे उन्हें इनमें बंद रखा जाता था। बहुत सारा झल्लाहट भी कई बार वीडियो के रूप में सामने आया China की सोशल मीडिया में। China की सोशल मीडिया में जैसे ही ये चीजें बाहर आती है, वैसे ही सरकार इतनी ज्यादा एक्टिव है कि सरकार तुरंत से सेंसरशिप लगा देती है, ऐसे पोस्ट को हटा देती है, ऊपर से वैसे लोगों को ढूंढ ढूंढ कर कार्रवाई करना शुरू कर देती है। China में लोगों के अंदर खौफ इतना ज्यादा है जिनपिंग का कि वो जल्दी जिनपिंग के खिलाफ निकल कर सामने नहीं आते हैं। एक बैनर आपको याद होगा राष्ट्रपति चुनाव से पहले टंगा था जिसमें ये लिखा गया था कि आप जिनपिंग के खिलाफ प्रदर्शन करो। तुरंत उस बैनर को हटा लिया गया, उस इंसान को भी पकड़ लिया गया, उसे जेल में ठूंस दिया गया या उसके साथ क्या किया गया उसकी कोई खबर नहीं आई। लेकिन वो दो बैनर, उस दो बैनर के बाद हल्की फुल्की कई कई जगहों पर कुछ इस तरीके से प्रदर्शन हुए जो जिनपिंग के खिलाफ थे, लेकिन तुरंत वहां पर सरकारी तंत्र उतर गया। अब जिनपिंग के फैसले को सही ठहराने के लिए China ने सेना का भी इस्तेमाल कर लिया। अब हमारे यहाँ जैसे थे कोरोना वॉरियर्स, हमने इस तरह के लोग बनाए थे जो लोगों की मदद करें, कोई प्रॉब्लम हो तो उन्हें उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में मदद करें, खाना वगैरह पहुंचा दें, दवाइयां दे दें। इस तरीके के बहुत सारे सिस्टम को भारत में भी बनाया गया था, लेकिन वो थे लोगों की मदद करने के लिए, लोगों की भलाई करने के लिए। पर चीन में इसके विपरीत सेना की तैनाती और इस तरह के वॉरियर्स की तैनाती की गई है कि जो भी हमारे जीरो कोविड पॉलिसी को नहीं मानता है उसकी जबरदस्त ठुकाई कर दो और जो ठुकाई से न समझे उसे गायब कर दो। तो बहुत जगह पर यह देखा जाने लगा कि सेना के लोग खड़े हैं और जो डॉक्टर हैं, वैक्सीन लगाने वाले हैं, उनके हाथों में भी राइफल, गन्स वगैरह देखी जाने लगी। मतलब हम जबरदस्ती तुमसे वही पालन करवाएंगे जो कि जीरो कोविड पॉलिसी में लिखा हुआ है। और जब सीसीपी का चुनाव हुआ ना, तब ये देखने को मिला कि जिनपिंग ने उन प्रांतों को ज्यादा मायने दिया, अपनी कैबिनेट में जगह भी दिया जिन प्रांतों के जो गवर्नर्स थे या फिर हमारे लहजे में जो मुख्यमंत्री होता है, उन्होंने जिनपिंग की जीरो कोविड पॉलिसी का ठीक से पालन करवाया है, सख्ती से पालन करवाया है। और जैसे ही ये वाली चीज हुई ना, बाकी प्रांतों में भी जो प्रमुख थे उन्होंने भी यही करना शुरू कर दिया और भी ज्यादा टाइट करना शुरू कर दिया। लेकिन चीन में बार बार लगाए जा रहे अत्यंत सख्त लॉकडाउन की वजह से अब चीन के लोग चिढ़ गए हैं और चीन के लोगों ने ना जमकर अपने राष्ट्रपति को कोसना शुरू कर दिया है। अब आप सोचेंगे चीन में राष्ट्रपति की निंदा, ये तो संभव नहीं है। चीन में इंटरनेट पर सख्ती है, लिहाजा अगर कोई राष्ट्रपति के खिलाफ अपनी भड़ास निकालेगा तो वो सीधे जेल पहुंच जाएगा। लेकिन इस भारी सेंसर वाले इंटरनेट को दरकिनार करते हुए ग्वांगझू के लोगों ने नए तरीके से अब जिनपिंग को कोसना शुरू कर दिया है। और इस नए तरीके में अब इन्होंने दूसरी भाषा में जिनपिंग को कोसना शुरू कर दिया है। अब चीन के ग्वांगझू शहर में करीब 1 करोड़ 90 लाख लोग रहते हैं, 2 करोड़ के आसपास, और ये इस वक्त न कोविड केंद्र बना हुआ है। लिहाजा शी जिनपिंग ने इस शहर में सख्त लॉकडाउन लगा दिया है। लॉकडाउन के दौरान लोगों को अपने घर से बाहर निकलने की सख्त मनाही है, जिसकी वजह से लोग काफी परेशान हो गए हैं। अब परेशान होने का और भी कारण है। कारण ये है कि आपने लॉकडाउन लगाया, अच्छी बात है, लेकिन सरकार ने न तो कोई सब्सिडी दी है, न किराए में कोई छूट दी है और न ही खाने पीने में कुछ छूट दी है। हर चीज के लिए समस्या दिख रही है। और ये चीन का ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है वीवो, वहां पर इन्होंने लिखना शुरू कर दिया। इन्होंने कहना शुरू कर दिया कि नवंबर में भारी लॉकडाउन का सामना करना पड़ रहा है, सरकार ने सब्सिडी नहीं दी है, किराए के लिए पैसे खर्च भी नहीं है। कुछ तो ये कह रहे हैं कि जिनपिंग तुम्हारा बहुत बुरा होगा, तुम नरक में जाओगे। वहीं बहुत सारी चीजें हो रही हैं, लेकिन गुस्सा शांत होने का नाम नहीं ले रहा है। अब बात क्या है, दूसरी भाषा में पोस्ट होने की वजह से ना चीनी अधिकारी जल्दी समझ नहीं पाते हैं और तब तक ये मैसेज बहुत सारे लोगों तक पहुंच जाता है। और जब उन्हें समझ में आता है कि ये चीज लिखी गई है, तब वो जाकर उनको हटाते हैं। अब ये जो लोग हैं ये कौन सी भाषा बोल रहे हैं, तो आपको बता दें चीन के लोग कैंटोनीज भाषा में शी जिनपिंग के खिलाफ गुस्से का इजहार कर रहे हैं और ये ग्वांगझू के आसपास ही बनाया गया भाषा है। इसको समझने के लिए दक्षिणी चीनी लोग चाहिए। हालांकि अब सरकार काफी एक्टिव हो गई होगी, कम से कम इन पोस्ट को हटाना तो शुरू जरूर कर देगी, बहुत जल्द एक्सपर्ट्स को बिठाएंगी, लेकिन तब तक ये मैसेज काफी हद तक चीन में फैल चुका है जो जिनपिंग के खिलाफ। वहीं एक रिपोर्ट ने ना एकदम से तहलका मचा दिया है और इस तहलके ने चीन के वायुसेना पर एक सवालिया निशान खड़ा कर दिया है। एयर शो में तो चीन ने बहुत सारे हथियारों को दिखाया। अब सबसे पहले इस शख्स को देखिए। इस शख्स का नाम है ली क्वांग, जिसने फूलों का गुलदस्ता साथ में लिया हुआ है। ये वो शख्स हैं जिन्होंने J-10 जो पहली बार बनाया था China ने 1998 में, J-10 को इन्होंने फ्लाइट टेस्ट किया था और इसके बाद इसे सौंप दिया गया था सेना को। लेकिन J-10 की जब फ्लाइट टेस्ट हो रही थी तब China को समझ में नहीं आ रहा था कि उसकी वायुसेना किस तरीके से रिस्पॉन्स दे। उन्होंने यूके से मदद मांगा और यूके से इन्होंने पायलट को ट्रेन करवाया। अपने 5 पायलट ट्रेन करवाए यूके से और यूके के वॉर प्लेन में, यानी कि कथित तौर पर अमेरिकी विमानों का अच्छे तरीके से इन 5 लोगों को नॉलेज हो गया कि अमेरिकी विमान कैसे होते हैं। J-10 के लिए ये ट्रेनिंग इन्होंने ली और J-10 की ये ट्रेनिंग काम आई इन्हें J-20 बनाने में। इन्होंने J-20 fifth generation aircraft बना लिया। अब चूंकि इन 5 लोगों को अमेरिकन एयरक्राफ्ट को ऑपरेट करना आ गया तो इन्होंने सोचा कि हमारी वायुसेना बहुत अच्छी हो जाएगी। इन्होंने J-20 बना लिया। अब पिछले दिनों खबर निकलकर सामने आई, Australia में अमेरिका ने एक पायलट को भी पकड़ा, यूके ने भी इसी तरीके के एक्शन लिए, जिसमें पता चला, खुलासा हो गया कि चीनी वायुसेना को ट्रेनिंग दे रहे हैं इनके ही पायलट। तब निकलकर ये बात आई है कि पिछले 6 दशक में 2000 से ज्यादा पायलट मारे गए China के, और इसमें से 30 वो थे जो सिर्फ टेस्ट करने के लिए पायलट बने थे, यानी नए विमान आते हैं उनका परीक्षण करना है। और ये रिपोर्ट ये कह रही है कि इस वक्त China की एयरफोर्स बेहद कमजोर स्थिति में है। असली लड़ाई अगर लड़ना कोई देश जानता है तो वो पाकिस्तान और भारत है, जिसमें भारत की वायुसेना को युद्ध का अच्छा खासा अनुभव है, बाकी चीनी वायुसेना को अनुभव नहीं है। इसमें 2000 पायलट्स अभी तक मारे जाने की पुष्टि की जा रही है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं।